तो क hedge हैं दोस्तों आप सब दूस्तो टाइम हो चुका है टॉप टेक नीउस का तो चलिए आई दोस्तों इस वीडियो के शुरू करते हैं तो दूस्तों आज की सबसे पहली टेक नीउस की बात की जाये तो वह आ रही है सैमसंग की तव से जी हां एक नया स्मार्टफोन जिसका नाम है Galaxy F41 दोस्तों यहां पर यह डिवाइस जो है ट्रिपल रियर कैमरा के साथ आपको देखने को मिलता है वहीं अगर इसकी डिस्प्ले की बात की जाए तो इसमें लगी हुए है 6.4 इंच की Super AMOLED डिस्प्ले प्रोसेसर यहां पर आपको प्रवाइट किया गया है Exynos 9611 और वहीं अगर बात की जाए फ्रंट कैमरा की तो 32 मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा शूटर है वहीं अगर इसकी रैम और स्चोरेज की बात की जाए जितना ज्यादा हो सकी शेयर कर दीजे और हाँ अगर आपने मैं चैनल को सिस्क्राइब नहीं किया है तो वह भी जरूर कर लिजेगा नीचे दी हुई लाल बटन को प्रेस करके वहीं दोस्तों इसके बाद अगली टेक न्यूस की बात की जाए तो वह आ रही है AMD की तरसे जिया दोस्तों AMD ने अनाउंस कर दिया उनका Ryzen 5000 सीरीज Jack Chop CPU और ये भी बोला है कि ये जो CPU है ये globally available हो जाएगा 5th November तक इसके अलावा यहाँ पे ये detail सामने आ रही है कि ये जो AMD का processor है ये based है updated Zen 3 technology पे architecture जो है उनका इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे single और multi core performance again आपको देखने को मिलेगी इसके अंदर वहीं दोस्तों इसके बाद अगली tech news की बात की जाए तो वो फिर से आ रही है Samsung की हितर से और Samsung ने इसके अलावा यहाँ पे launch किया है Galaxy A21s model भी दोस्तों यह भी एक बहतरीन model है जिसके अंदर आपको 6.5 inch की display देखने को मिलेगी वहीं अगर processor की बात की जाए तो इसके अंदर exynos 850 SoC दिया हुआ है वहीं अगर आप बात की जाए camera की तो यहाँ पे rear camera जो है आपको मिलती है वहीं अगर बात की जाए सबसे main battery capacity की तो यहाँ पे इसके अंदर आपको मिलने वाली है 5000 mAh की बैटरी वहीं दोस्तों इसके बाद अगली tech news की बात की जाए तुवारी है Panasonic की तरसे और Panasonic ने launch कर दिया है Wi-Fi enabled smart LED bulb जो की multi color में option में आपको देखने को मिलेग इसके अलावा यहाँ पे आप auto scheduling का option भी आपको मिलेगा कि जहाँ पे आप schedule कर सकते हैं automatically वो उसी तरीकी के color में आ जाएगा और यहाँ पे nearly 16 million sheds जो है यह आपको offer करेगा और यह no what का bulb है वहीं दोस्तों इसके बाद अगली tech news की बात की जाए तो वो आ रही है snap deal की तरसे ज इसे में snap deal भी लेके आ गया है कम में दम वाला दिवाली sale और दोस्तों यह sale जो है start हो रही है October 16 से इसके अलावा आपको यहाँ पे daily use gadgets पे अच्छा खासा discount देखने को मिलेगा अब दोस्तों यहाँ पे काफी सारे sales start हो गए हैं अगर आप चाहें तो आपको बहुत सारे options है Flipkart, Amazon और अब snap deal भी आ गया है वहीं दोस्तों इसके बाद अगली tech news की बात की जाए तो वारी है PTM के तरसे जियां दोस्तों ऐसा लगता है कि PTM और Google की जो लड़ाई है वो थोड़ी लंबी चलने वाली है और Google को यहाँ पे अच्छा खासा शायद नुकसान देखने को मिल सकता है क्योंकि अब भाईया बात है एक इंडियन से टकल लेने की तो ऐसा मामूली बात तो है नी तो ऐसे में PTM मेनी एप स्चोर जो है वो टार्गेट कर रहा है वन मिलियन एप्स को 2021 के क्वार्टर वन तक अपने सर्विस पे लेके आने का और ऐसा यहाँ पे जो उनके CEO ह उन्होंने भी कहा है कि देखे भी या एप डेवलपर्स और जो दूसरे लोग हैं उनकी भलाई के लिए और अच्छे के लिए भले किसी का किंग्डम जो है या रोड है वो अपने होशारी मारते रहे हम आगे बढ़के रहेंगे ऐसे इंडारेक्ट वे में Google को बताया है और अब इसके अलावा थस्जे को ये सब सुनने के बाद ऐसा लगा कि अलफबेट्स गूगल की जो इंडियन मोबाल एकनॉमी है उसको चैलेंज दिया जा रहा है वहीं दोस्तों इसके बाद अब आज की आखरी टेक न्यूस की बात की जाए तो वह आरी है माइक्रोसॉफ्ट की तरस से जहां दोस्तों अगर आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को उप्योग में लेते हैं तो यहां पे ऐसे में जल्द ही आपको जो है एक नया वर्जिन मिलने वाला है विदाउट सस्क्रिप्शन के और ये जो है अपडेट या न्यू वर्जिन जो है आपको अगले साल याने की 2021 के सेकंड हाफ में मिलेगा ऐसा जो है एक ब्लॉक शेयर किया गया है ऑफिशली माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज टीम के द्वारा और यहां पे ये जो है जो लगातार अपडेट या रिलीज आते हैं माइक्रोसॉफ्ट 365 के लिए ये उसी में से रहने वाला है तो दोस्तो बस फिलाल की ये थी कुछ आज की टॉप टेक न्यूज उमीद करता हूँ कि आपको कुछ नई जानकारी मिली होगी और अगर ऐसा है तो इस वीडियो को जोड़दा लाइक दे दीजे जितना ज्यादा हो सके वीडियो को शेयर कर दीजे और हाँ अगर आपने मैं चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो नीचे दीवी लाल बटन को प्रेस करके जरूर सस्क्राइब कर लिजेगा तो दोस्तो फिल्म मिलता हूँ मैं आपसे ऐसी ही अगली टेक न्यूज में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम करेंपने माल